नमस्कार, आएए सुनते हैं कहानी इस्त्री सुबोधिनी, जिसे लिखा है एक्षशक्त लेखी का मन्नु बंडारी जी ने, आए सुनते हैं प्यारी बेहनों, ना तो मैं कोई विचारक हूँ, ना प्रचारक, ना लेखक, ना सिक्षक, मैं तो एक बड़ी मामुली सी नौकरी पेशा घरेलू औरत हूँ, जो अपनी उम्र के 42 साल पार कर चुकी है लेकिन उस उम्र तक आते आते, जिन स्थितियों से मैं गुजरी हूँ, जैसा एहम अनुभव मैंने पाया, चाहती हूँ, बिना किसी लाग लपेट के उसे आपके सामने रखूँ, और आपको बहुत सारे खत्रों से अगाह कर दूँ अब सीधी बात सुनिये, सीधी और सच्ची, मेरा अपने बॉस से प्रेम हो गया, वाह, आपके चहरों पर तो चमक आ गई, आप भी क्या करें, प्रेम कमबक्त है ही ऐसी चीज, चाहे कितनी ही पुरानी और घिजी पिटी क्यों ना हो, एक बार तो दिल फड़क ही उठता है चहरे चमचमाने ही लगते हैं, खेर, तो यह कोई अनहोनी बात नहीं थी, डॉक्टरों का नर्सों से, प्रोफेसरों का अपनी छात्राओं से, अफसरों का अपनी स्टैनों सेकरेटरी से प्रेम हो जाने का हमारे हाँ आम रिवाज है, यह बात बिलकुल अलग है, कि उनकी और से इसमें प्रेम कम और शगल ज्यादा रहता है, शिंदे नए-नए तबादला होकर हमारे विभाग में आये थे, बेहत खुसमिजाज और खुब सूरत, आखों में ऐसी गहराई कि जिसे देख लें, वह गोते ही लगाता रह जाये, बड़ा, शायराना अंदास था उनका और जल्दी ही मालूम पढ़ गया कि वे कविताएं भी लिखते हैं, पत्र पत्रिकाओं में वे धड़ा धड़ छपती भी रहती हैं, और इस शेत्र में उनका अच्छा खासा नाम है, आयकर विभाग की अफसरी और कविताएं, है न कुछ बेमेल सी बात, पर यह उनके ठीकत थी, मैं स्थितियों और उम्र के उस दोर से गुजर रही थी, जब लड़कियों में प्रेम के लिए विशेश प्रकार का लप-लप भावर रहता है, बूरी मात तीन छोटे भाई बेहनों को लेकर गाउं में रहती थी, और मैं इस महानगरी में कामकाजी महिलाओं के एक होस्टल में, ना घर का कोई अंकुष था और ना इस बात की संभावना की कहीं मेरा ठोर ठिकाना लगा देंगे, आखिर मैंने अपनी नाक और आखों को कुछ अधिक सजक और तेज कर लिया, बस ऐसा करते ही मुझे हर नौजवान की नजरों में अपने लिए विशेश स गया सिंदे, उसके तुसंकेत भी बहुत साफ थे, निमंत्रन भी बहुत खुला, लगा, किस्मत ने चपन पकवानों से भरी थाली मुझ भुककर के आगे परोस कर रख दिये, सो मैंने ना उसका आगा पिछा जानने की कोशिश की और ना अपना आगा पिछा सोचने की, बस आख मुदि और प्रेम की डगर पर चल पड़ी, हर प्रेम की शुरुवात करीब करीब एकसी होती है, प्रेमियों को वे सारी बातें चाहे जितनी रोमान चुकारी और गुद्गुदाने वाली लगें, देखने सुनने वालों को बड़ी उबाओ और सपात लगने लगती है शाम में हमारी किसी रेस्टरॉं के नीम अंधेरे कोने में बीथ दी तो कभी बाग के जुर्मुट के बीच कभी हम आपस में उगलियां उलजाए रहते तो कभी वह मेरी लटो से खिलवाड करता रहता एक बार उसने कविता में मेरे बालों की उपमा बदली से दे दी बस फिर क्या था मैं जब तब गोदी में रखे उसके सिर पर जुक कर बदली छितरा देती और वह उचक कर यह क्या आपकी आँखों में तो अविश्वास उभराया मैं समझ के एक सीनियर अधिकारी और ऐसी छिछोरी फिल्मी हरकते पर सच मानिये अब भी मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि यहां के हर पुरुष के भीतर एक ऐसा ही फिल्मी हीरो आसन मारे बैठा रहता है और जब तक वह पूरी तरह त्रिप्त न हो जाए मरता नहीं उम्र के किसी भी दौर पर उस समय चाहे वह छे बच्चों का बाप ही क्यों न हो जरा सा मौका मिलते ही भड़ड़ा कर जाग उठता है और पूरी तरह अपनी गिरफ्त में जगड लीता है फिर तो बड़ी बड़ी तोपे तक ऐसी बचकाना और बेवकूफाना हरकतें करती हैं कि बस तौबा तौबा ना कोई शर्म ना उम्र का लिहाज आजकल की लड़कियों ने उस रास को अच्छी तरह समझ लिया है पर मैं तो उन बेहनों को सावधान करना चाहती हूँ जो शादी के पहले ही से उस हीरो के चंगुल में आकर अपने को चौपट कर लेती है हाँ तो मैं पूरी तरह शिंदे मई हो गई पर तभी एक भयंकर जटका लगा बलकि कहूं की जो लगा उसके लिए जटका शब्द हलका ही है मालूम पड़ा के शिंदे की एक अदद बीवी है जो पहली बार पुत्रवती बन कर पांच महीने बाद अपने मैके से लोटी है यानि एक अदद बीवी और एक अदद बच्चा मुझे तो सारी दुनिया ही लडखडाती नज़र आने लगी लगा मैं बहुत बड़ा धुखा खा गई हूं मेरे भीतर गुसा बुरी तरह बलबलाने लगा बीवी बच्चे के रहते मेरी ओप्रेम का हाथ बढ़ाने का मतलब मैंने जब भी उससे घर और घरवालों के बारे में पूछा वह तीन चार शेर दोहरा दिया करता था जिनका शाबदिक अर्थ होता था मेरा न कोई घर है न दर न कोई अपना न पराया इस जमीन और आसमान के बीच मैं अकेला हूं बिलकुल अकेला पर मेरे लिए शेरों का सीधा सादा अर्थ था हरी जंडी, लाइन क्लियर सो मैं सपाटे से चल पड़ी बलकि चलने में थोड़ा फूर्ती भी की आप तो जानदी ही होंगे कि इस उम्र तक शादी न होने पर लड़कियों में खास तरह की हरवड़ा हटा जाती है चाहती हैं जैसे भी हो जल्दी से जल्दी प्रेमी को पूरी तरह कबजे में करके पती बना कर अपनी टेंट में खोस ले मैं भी इसी नेक इरादे से लपक रही थी कि बीच में ही ओधे मोह गिर गई पर गिरने नहीं दिया शिंदे ने हाथों हाथ जेल लिया उसने बिना किसी बात को मौका दिये मुझे बाहों में भर लिया और धुआ धार रोने लगा पिता के दबाव में आकर की हुई शादी मेरे जीवन की सबसे बड़ी ट्रैजिडी बन गए बीवी के रहते भी मैं कितना अकेला हूँ दो अजनबियों की तरह एक छट के नीचे रहने की यातना ऐसी ऐसी बातों के ना जाने कितने टुकडे आसों से भीग भीग कर टपक रहे थे मेरा विवेक मुझसे संकल्प करवा रहा था कि लौट जाओ इस दिशा में अब एक कदम भी मत पढ़ो मैं रो रो कर अपना संकल्प दोहरा रही थी वह रो रो कर अपना दुख दोहरा रहा था इसी तरह हम दो तीन बार और मिले वही बातें वही रोना मैंने सोचा था कि आसों के साथ मैं अपना सारा प्रेम और गम भी बहा दूंगी और हमेशा के लिए अलविदा कहकर लोट जाओंगी पर हुआ एक दम उल्टा आसों के जल से सिंच कर प्रेम की बेल तो और ज़्यादा लहलहा उठी अब देखिये ना मीरा का पद आसों जल सिंच सिंच बच्पन से पढ़ा था पर हम सब की ट्रेज़डी यही है कि स्कूली सिक्षा को जीवन में गुनते नहीं सिक्षा एक तरफ चीवन एक तरफ और इसी लिए ठोकरे खाते हैं यही हुआ उसका दुखी और दयनिय चहरा देखकर मेरे मन में प्रेम का जवार उमड़ने लगा उसके आसों ने प्रेम को इतना गीला और रप्टीला बना दिया कि वापस मुड़ने को तैयार मेरा पैर अपने आप को स्वाहा करने के लिए आगे बढ़ गया शिंदे इस मैदान का पक्का खिराडी था मेरे असमंजस और दुविधा को चट भाप गया केवल भाप ही नहीं गया वरन उसने यह भी महसूस कर लिया की बीवी की उपस्थिती से हमारे प्रेम में अपात काली निस्थिती पैदा हो गई है अब यदि इसे बचा कर रखना है तो प्रेम करने के तरीके में एक क्रांदिकारी परिवर्तन लाना होगा बिना उसके मामला चलने वाला नजर नहीं आ रहा था रेस्त्रों और बाग बगीचों के बीच तो यह परिवर्तन आ नहीं सकता था इसलिए बड़ी शिद्दत के साथ एक कमरे की तलब महसूस होने लगे तीन-चार कमरा मुलाकातों में ही मैंने समझ लिया कि इन मुलाकातों के कारण उसके भीतर किसी तरह का अपराद बोध या कुछ गलत करने का भाव लेश मात्र भी नहीं है वह काफी त्रिप्त और ज्छका हुआ लगता था मुझे समझते देर नहीं लगी कि शरीर के इस तर पर भी मैंने अपने को उसके लिए अनिवारी बना लिया है मुझे पक्का विश्वास हो गया कि मेरा यह समर्पन तुरुप के एक्के की तरह कारगर सिद्ध होगा और बाजी मेरे हाथ निश्चे ही इन मुलाकातों ने मेरे प्रेम को बड़ी मजबूत बैसाखियां थमा दी चो गया अपना शरीर अपनी भावनाए उसने मेरे जिम्मे कर दी और घर बच्चा बुढ़ा बाप असारी पारिवारिक खिच-खिच बीवी के जिम्मे इस विभाजन में मैं कुछ समय के लिए परम प्रसन्न यो भी इस उम्र में आदमी को सबसे ज़्यादा भरोसा अपने शरीर पर ही होता है शरीर पा लिया समझो दुनिया जहां हथिया लिया उपर से मुझे वह कभी बातों से तो कभी कभी कभिताओं से समझाता रहता कि मन और शरीर की पवित्र भूमी पर ही असली प्रेम पनपता है घर की चार दिवारी के बीच निरंतर होने वाली खिच-खिच में तो वह मरता ही है मैं समझती रहती और अपने को बहुत पुपता जमीन पर महसूस करती वह बाते ही ऐसी करता कि संदेह की कोई गुझाईश नहीं छोड़ता मुझे पूरा विश्वास था कि एक दिन भग खूटे से उखड़कर मेरी गिरफ्त में आ जाएगा बीवी की याद और बात सही शिंदे अपना चहरा एक दम मायूस बना लेता और बिना कहे ही मेरे दिमाग में यह बिठाने की कोशिश करता कि बीवी बनते ही औरत बहुत उबाव और त्रास दायक बन जाती है कि रिष्टों में बनते ही प्रेम नीरश और भीजान हो जाता है कि सच्चे प्रेमियों को तो हमीशा मुक्त ही रहना चाहिए बीवी बनने की ललक जब तब मेरे भीतर जोर मारती थी सच बात है मुझे तो घर भी चाहिए था पती भी और बच्चे भी पर उसे तो जैसे बीवी नाम से ही चिड़ हो गई थी कभी कभी तो वो अपनी बीवी की करकर स्वभाव और तुनक मिजाजी की बात करते करते रो तक पढ़ता तब मैं लपक कर उसे बाहों में भरती अपने होटों से उसके आंसू पोच्टी और उसे होसला बढ़ाती कि जल्दी ही हम कुछ ऐसा करेंगे कि वह इस दुख से मुक्त हो कि मैं उसे एक सही सुख़ जिंदगी दूँगी यहाँ स्वाशन उसके लिए कम मेरे अपने लिए ज़्यादा होता था दिन सरकते जा रहे थे और अपने प्रेम करने के तरीके में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने के बावजूद इस्थिती जहां की तहां थी यानि कि मैं अपने हॉस्टल के कमरे में बंद ऐसे मेरी बुद्धी पर ऐसा मोटा परदा पड़ गया था कि यहाँ भी नहीं सोच सके कि उसकी बीवी भी आखिर मेरी तरह ही एक इस्त्री है अपने पती की छलावे और मकारी की शिकार पर नहीं यहाँ तो तब समझ में आया जब उसकी मकारी ने मुझे भी तबाही के कगार पर लापटका तभी तो मैंने सोचा कि क्यों न मैं जब तब वहाँ उपस्थित होकर उसके इतरास को इतना बढ़ा दूं कि वहाँ खुद ही इस अपमान जनक इस्थिती को नकार कर अलग हो जाए रकीब को सामने देखकर अच्छों अच्छों के होसले पस्थ हो जाते हैं फिर अपमान और उपेक्षा की आग में जुरस्ती इस औरत का होसला ही क्या होगा और यही सोच कर आखिर मैं एक दिन शिंदे के घर जाधम की एक सुहागिन औरत की सारी नियामतों दूधो नहाई, पूतो फली भाव से वह कुर्सी पर विराजमान थी मुझे देखकर उसके चहरे पर किसी तरह का कोई विकार नहीं आया विकार तो मुझे देखकर शिंदे के चहरे पर आया जिसे उसने थोड़ी सी कोशिश करके अफसरी नकाप के नीचे ढख लिया दफतरी भासा में दफतरी बातें करके उसने मुझे चलता किया पर बाहर निकलते समय हाथ दबा कर लाड में लिप्टी हलकी सी फटकार के साथ शाम को कमरे पर आने का निमंतरन भी दे दिया मैं उसकी बीवी को तरस्त करने गई थी पर खुद ही तरस्त और पस्त होकर लटी मुझे आश्चर हो रहा था कि या औरत है या मांस का लोदा इसका आदमी तीन साल से एक दूसरी लड़की के साथ मस्ती मार रहा है और उसे ना कोई तकलीफ ना कश्ट मैं इसकी जगा हूँ तो शायद एक दिन भी इस तरह की अपमान जनक स्थिती को बरदाश्ट ना करूँ इसके शरीर पर चमडी लिप्टी है या गैंडे की खाल यह तो मुझे बहुत बाद में अपने अनुभव ने सिखाया कि अधिकतर शादिशुदा औरतें ऐसी होती हैं जिने अपने घर की दिवारों से बेशुमार लगाव होता है इतना ज़्यादा कि धीरे धीरे उन दिवारों को ही अपने शरीर के चारों और लपेट लेती हैं फिर मान अपमान के सारे हमले उनसे टकरा कर बाहर ही धेर हो जाते हैं और वे उनसे बेशर सती साधवी सी भीतर सुरक्षित बैठी रहती हैं शाम को शिंदे मुझ पर एकदम बरस पड़ा कि मैंने उसके घर आने की मुर्ख तक क्यों की कितना चौकस रहना पड़ता है उसे हर समय जिससे उसकी बीवी को इस प्रसंग की हवा भी ना लग सके वरना तो वह सूप नखा की तरह आफिस, परिवार और सारे सहर में हर बोंग मचा कर रग देगी मौका लगा तो मेरा जोटा पकड़ कर सड़क पर जूते लगवाएगी और बड़ी चलाकी से उसने मेरे मन में अपनी पतनी के लिए जिसे वह अकसर कोतवाल कहता था धेर सारी नफरत और आक्रोश भर दिया साथ ही जल्दवाजी करने की अपनी नादानी भरी मुर्खता पर मुझे बेहत शर्मिंदा भी किया देखा आपने कि कैसे शातिराना अंदास से पुरुष नफरत और गुसे की सुई अपनी ओर से सरका कर दोनों औरतों की ओर भुमा देता है वे ही आपस में लड़े भीडे कोसें गलियाएं और वह जो असली गुनहगार है अपने पर आच आये बिना अराम से दोनों का सुख भोगता रहे वह समझाता कि सह जीवन का मधूरतम पक्षतो हम भोग ही रहे हैं मैं क्यूं पिकार में शादी ब्याह और घर में जकर कर इस मधूर संबंद का गलागोटना चाहती हूं और इसी चकर में वह मधू उडेलती हुई तीन चार फटकती कविताएं मेरे नाम ठोग देता मेरे कंधो पर इस्तरी पुरुष के संबंदों को एक नई दिशा देने का दायत तो है अगली पीड़ी अधिक स्वस्त अधिक मुक्त जिन्दगी जी सके उसके लिए हमें पहल करनी होगी एक उदाहरन रखना होगा चाहे उसके लिए हमें खाद ही क्यों न वरना पड़े शिन्दे तो ये बातें ज़ाड़कर मजे से अपनी बीवी का बगलगीर हो जाता और मैं असली अर्थों में खाद बनी अपने कमरे में सड़ती रहती तभी शिन्दे का तबादला हो गया मैं एक बार फिर डगमगा गई मुझे लगा कि बस अब यह मेरी जिन्दगी से निकला पर उस समय तो बस शिन्दे में ही प्राण बसते थे लगता था उसके बिना जी नहीं सकूंगी गलत सही की समझ ही कहां रह गई थी मैं उसे पाना चाहती थी और वह मुझे खोना नहीं चाहता था उसके साथ होटल में गुजारे वे दिन मैं तो भूल ही गई कि हम दोनों के बीच कोई तीसरा भी है तबियत एकदम लहलहा उठी इस बार उसने बकाइदा योजना वनाई की पत्नी को अब यहां ना वुरा कर उसके पिता के घर भीज़ देगा और धीरे धीरे उसे कानोनी कारवाई करने के लिए राजी कर लेगा यदि नहीं हुई तो मजबूर करेगा बातों का तो वह बात्शा था है पत्र लिखने में भी उसे एक कमाल हासिल था शरीरों में जो दूरी आ गई थी उसे वह पत्रों की भाषा से पाटता रहता पत्रों में मुझे वह दिव्विप्रेम का दर्शन समझाता मेरे जन दिन पर अपने इसी दिव्विप्रेम में डुबो कर उसने एक खुबसूरत सा तोफा मेरे लिए भेजा कभी वह चांदनी रात के गीत लिख कर भेशता तो कभी साथ बिताए मधुर छणों की याद को ताजा करने वाली कविताएं उसने आखों में सच मुच के आशु भर कर कहा कि मैं ही शिंदे की प्राण हूं शिंदे की प्रेणना हूं घर परिवार की अतरिक्त शिंदे का जो कुछ भी है और वही तो असली शिंदे है वह उसने मुझे पूरी तरह सौन रखा है और तुरंथ उसने अपनी बात का प्रमान पेश कर दिया मुझे समर्पित किया हुआ अपना नया कविता संग रहा, हाथ से लिखा हुआ था, प्राण को, उसकी प्रेणना और प्राण बनने का हश्न, यह हुआ कि वह तो दिन दूना, रात चौगना, फलता फूलता रहा, धन, यश, सफलता, मान सम्मान, सभी का मालिक और मैं, भीतर ह भीतर, जुलसकर, काठ का कुंदा हो गई, सब और से मरी, मुरजाई, तूटी और पस्त, मैं समझ गई कि मैं बुरी तरह ठगी गई हूँ, धीरे धीरे उम्र की बढ़ोतरी और आफिस और दुनियादारी की निरंतर बढ़ती जिम्मेदारियों के बीच, शिंदे की रोमान जरूरत खटती चली गई, परिणाम क्या हुआ कि हमारे भी चलने वाले पत्रों की संख्या कम और मजमून मौसम के सर्द गरम होने पर आकर टिक गया, आठ साल तक चलने वाला प्रेम प्रसंग महज एक खिलवार था, जिसकी बाजी बड़ी होशियारी से सिंदे ने बाटी भ्रमजाल के कटते ही, नजर साफ हुई, तो बाजी में बटे हुए पत्तों का यह नशा, रह रह कर मेरी आँखों में उभरने लगा तुरूप का एकका यानि घर उसके पास, तुरूप का बादशा यानि बच्चा उसके पास, तुरूप के बेगम यानि बीवी और प्रेम करने के लिए प्रेमिका उसके पास, तुरूप का गुलाम यानि नौकर चाकर, गाड़ी बंगला उसके पास, लबो लुवाब यह क तुरूप के सारे पत्ते उसके पास और मुझे मिले उसके दिये हुए छक्के पंजे, यानि टोटके की तरहा पुडिया में बंधे, दाशनीक लफवाजी में लिप्टे हवाई प्यार के चंद जुमले, इन टट पुझियों, पत्तों के सहारे में जादा से जादा इतना ही क कर सकती थी कि जिन्दिगी भर उसकी पूँच पकड़े रहती और उसे ही अपनी उपलब्धी समझ समझ कर संतोश करती, मन बहुत घबराता, तो उसी पूँच से हवा करके उसके साथ बिताए मधुर छड़ों पर, जमी समय की धूर उड़ा कर, कुछ समय के लिए अपना ख जहती हूं, ठेट दुनियादारी की बातें अपनी हजार हजार मासूम की सोरी बहनों के पल्ले से बांध दूं, जिससे वह मेरी तरह भटकने से बच जाएं, इस देश में प्रेम के बीच मन और शरीर की पवित्र भूमी में नहीं, ठेट घर परिवार की उपजाओ भूमी से ही फलते फूलते हैं, भूल कर भी शादिशुदा आदमी के प्रेम में मत पढ़िये, दिव्य और महान प्रेम की खातित, बीवी बच्चों को दाव पर लगाने वाले प्रेम वीरों की, यहां पैदावार ही नहीं होती, दो नावों पर पैर रखकर चलने वाले शूर वी चाहा प्रेम किया, मन भर गया, तो लोट कर अपने खूटे पर, ना कोई डर, ना घोटाला, जब प्रेम में लगा हो श्रादी का ताला, आशा है कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी, और आपको बहुत कुछ सिखा कर गई होगी, अगर आपको कहानी पसंद चाहते हैं और यहाँ पर नए हैं, तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ, तब तक के लिए आप सभी का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,